पूरे देश को हिला कर रख दिया है बॉलिवुड ने भी इस घटना पर नाराजगी जाहिर की है सोनम कपूर, अक्षे कुमार, ट्विंकल खन्ना और अभिशेक बच्चन तक तमाम स्टार्ज ने ट्वीट कर अपना गुस्सा जाहिर किया है वहीं अब लीजे, बॉलिवुड अक्ट्रेस स्वरा भासकर ने भी इस मर्डर केस पर ट्वीट किया है लेकिन देरी से ट्वीट करने की वज़ह से वो ट्रोलर्स के निशाने पर है स्वरा ने ट्वीट कर लिखा बस अभी एक ब्रेक के बाद रूस से लोटी हूँ सोशल मीडिया से भी ब्रेक लिया था अलिगर्ण खबर सच में भयानक है दो साल की बच्ची की निशंक्स हत्या, विनाशकारी हत्यारों को दंडित किया जाना चाहिए एक मिसाल सेट की जानी चाहिए ताकि इस तरह के अपराद को दोहराया ना जाए मेरी सहानुभूती और परिवार को सहायता बता दें कि जैसे ही स्वरा ने ट्वीट किया सोशल मीडिया पर उन्हें लोगों ने जम कर ट्रोल करना शुरू कर दिया चलिए दिखाते हैं आपको ऐसे ही कुछ ट्वीट्स इस बार तख्ती लेकर फोटो शूट करने के पैसे नहीं मिले क्या यहां भी आक्टेंग रूस में इंटरनेट नहीं चल रहा था क्या बहुत देर हो गई महरबा आते आते आ गई धर्ती पे बोज वापस तो देखा आपने लोगों ने जम कर स्वराभासकर की वाट लगाई है वैसे यह पहली बार नहीं जब इस मामले को लेकर किसी आक्ट्रिस को ट्रोल किया गया हो इससे पहले सोनम कपूर भी इस मामले पर ट्वीट कर बुरी तरह ट्रोल हुई थी वही बात करें अली गण मर्डर केस की तो पुलिस का कहना है कि आरोपी ने 30 माई को बच्ची को अगवा कर लिया जुसके बाद गला दबा कर बच्ची की हत्या कर दी थी बता दें कि अब आरोपी पुलिस की गिरफ्त में है वैसे आपको क्या लगता है देर से ट्वीट करने के चलते क्या स्वरा को ट्रोल करना ठीक था या नहीं हमें कमेंट करके जरूर बताए और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ हमें पुछ हैं । कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल